केंद्र सरकार की तरफ से फ्री राशन लेने वालों को फिर से सौगात मिलने जा रही है। दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि केंद्र सरकार की तरफ से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंतर्गत मिलने वाले राशन की अंतिम तिथि को कई बार बढ़ाया गया है। तो इस बार फिर दोस्तों आपको बड़ी खुशखबरी मिलने जा रही है, यानी कि जो अंतिम तिथि सरकार द्वारा निर्धारित की गई थी उस तिथि में बढ़ोतरी होने जा रही है। साथ ही दोस्तों एक और बड़ी खुशखबरी है कि आपको जो राशन अभी हाल ही में मिल रहा है उस राशन के साथ और भी कई राशन मिलने वाले हैं। अब दोस्तों वह कौन-कौन से राशन मिलेंगे, कौन-कौन से नए राशन शामिल किए जा रहे हैं, उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। लेकिन सरकार द्वारा हर राशन कार्ड के अंतर्गत अलग-अलग राशन दिया जाएगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि सरकार की तरफ से कई प्रकार के राशन कार्ड जारी किए गए हैं। तो दोस्तों किस राशन कार्ड को क्या राशन मिलने वाला है और कौन से राशन शामिल किए जाएंगे, जो नए राशन शामिल होने वाले हैं, उन सभी के बारे में भी हम आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने जा रहे हैं। आपके पास जो भी राशन कार्ड है, एपीएल हो, बीपीएल हो, अंत्योदय हो या फिर aay ration card हो, जो भी आपके पास राशन कार्ड है, आप हमारे साथ अंत तक बने रहेगा और दोस्तों वीडियो को देखते रहेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करेगा। चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंतर्गत राशन कार्ड वालों को महीने में एक बार फ्री राशन दिया जा रहा है। यानी कि वैसे तो दोस्तों सरकार की तरफ से एक महीने में दो बार राशन मिल रहा है, जिसमें एक बार फ्री राशन दिया जाता है और एक बार आपको पैसे देकर राशन को खरीदना होता है। दोस्तों सरकार ने फ्री राशन योजना की कई बार अंतिम तिथि को बढ़ाया है। आप सभी को ज्ञात होगा कि कोरोना महामारी के वक्त यह योजना शुरू की गई थी, जिसके अंतर्गत फ्री राशन देना शुरू हुआ था। दोस्तों कोरोना वायरस के चलते सभी की आर्थिक स्थिति खराब हो चुकी थी, जिसके कारण सरकार ने यह लाभ देना शुरू किया था। तब से अब तक फ्री राशन ही दिया जा रहा है।
साथ ही दोस्तों, इस बार सरकार ने फ्री राशन की अंतिम तिथि को बढ़ाकर 31 दिसंबर 2022 निर्धारित किया हुआ है। ये सभी आप जानते ही होंगे, लेकिन 2024 के चुनाव को देखते हुए बीजेपी सरकार हर बार की तरह इस बार भी अंतिम तिथि में बढ़ोतरी कर सकती है। दोस्तों, कई बार अंतिम तिथि को बढ़ाया गया है, लेकिन अभी हाल ही में जो आपकी अंतिम तिथि है 31 दिसंबर, करीब दोस्तों 21 दिन अंतिम तिथि के रह चुके हैं। फिर से सरकार अंतिम तिथि में बढ़ोतरी कर सकती है। यहाँ पर बढ़ोतरी होने के बाद आपको कौन-कौन से नए राशन मिल पाएंगे उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देने वाले हैं। किस राशन कार्ड के अंतर्गत क्या राशन मिलेगा, कौन सा नया राशन आप ले पाएंगे, वह तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। दोस्तों, अगर सरकार अंतिम तिथि में बढ़ोतरी करती है तो फ्री राशन में कई नए नियम, सॉरी, नए राशन शामिल होंगे। अब वह राशन कौन-कौन से हैं यहाँ पर जान लीजिए। जैसे कि दोस्तों, आपको गेहूं और चावल तो मिल ही रहा है, उसमें जो ऐड हो सकता है वह पीली दाल, देसी घी, चीनी और भी कई राशन हैं जो फ्री राशन में शामिल हो सकते हैं। आप सभी को ज्ञात होगा कि सरकार ने गेहूं चावल के साथ फ्री चने, तेल, नमक भी दिया था। उसी प्रकार से दोस्तों, इस बार भी मिली जानकारी के अनुसार नए राशन शामिल हो सकते हैं। अभी हाल ही में लाभार्थी को गेहूं और चावल ही मिल रहा है। दोस्तों, प्रत्येक राज्य में अलग-अलग तरह से राशन मिलता है। कई राज्य ऐसे भी हैं जिनमें आटा, चीनी और ताल तेल भी अभी हाल ही में मिल रहा है। तो दोस्तों, यह लाभ सभी राशन कार्ड वालों को नहीं दिया जाएगा। जी हाँ, आपने सही सुना है। तो किन राशन कार्ड धारकों को क्या राशन मिलने वाला है उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर भी करिएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं आपके राशन कार्ड की। देखिए, अगर आपके पास APL राशन कार्ड है तो आपको गेहूं चावल दिए जाते हैं, बांटे जाते हैं। वहीं BPL राशन कार्ड वालों को और antyoday ration कार्ड वालों को गेहूं चावल के साथ चीनी, तेल, आटा, दाल इत्यादि राशन दिया जा रहा है। दोस्तों, हर राज्य में अलग-अलग प्रकार से राशन मिलता है। हालांकि दोस्तों, कोरोना महामारी से अब तक सभी राशन कार्ड वालों को समान राशन मिल रहा था। जैसे कि आप सभी को पता है कि गृहस्थी राशन कार्ड के अंतर्गत प्रति व्यक्ति को यानी कि एक यूनिट को पाँच किलो राशन दिया जाता है। वहीं बात करें अगर अंत्योदय राशन कार्ड की, तो दोस्तों अंत्योदय राशन कार्ड वालों को 35 किलोग्राम राशन सरकार की तरफ से बांटा जाता है। अगर आपके पास गृहस्थी राशन कार्ड है तो आपको प्रति व्यक्ति पाँच किलो राशन दिया जाएगा। अगर आपके परिवार में दस सदस्य हैं तो दोस्तों आप पचास किलो राशन ले सकते हैं। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। और दोस्तों, जैसे ही सरकार की तरफ से यह खुशखबरी सुनाई जाएगी, अंतिम तिथि बढ़ाई जाएगी, तो आपको तुरंत जानकारी दी जाएगी और साथ ही क्या-क्या नया राशन और ऐड होने वाला है, शामिल होने वाला है गेहूं और चावल में, उसके बारे में भी आपको जानकारी दे दी जाएगी। तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करके रखिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिएगा। तो दोस्तों, अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं फिर से आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।